रमज़ान में हम बहुत सारी रेसिपी में इस lehsun powder का इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स को ये लोकल किराने स्टोर में नहीं मिलता है, तो आज मैं इसे आपको घर में बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत ही आसानी से। और मार्केट में ये powder मिलता है तो बहुत ही महंगा मिलता है, आप इसे सस्ते में बना करके तैयार कर सकते हैं। पूरी वीडियो में हमारे साथ बने रहें। तो ये देखिए, आप कोई भी लहसुन ले लीजिए, ये चाइना वाली लहसुन है जो थोड़ी मोटी होती है और ये नई लहसुन है। तो आप नया पुराना मोटा छोटा जैसा भी लहसुन है ले लेना है। और ऊपर की जो लेयर होती है ना, छिलके के ऊपर जो पतली पतली छिलके होते हैं वो हटा देना है। छिलका इसका हम नहीं हटाएंगे क्योंकि इसी से बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर इसका आता है। तो छिलका रखना है, सिर्फ ऊपर वाली लेयर है वो हटा देना है और डंठल हटा देना है। तो यहाँ पर देखिए हमने तैयार करके रखा है और ये जो हमने छील के रखा है ये पुराना वाला लहसुन है। तो आप नया या पुराना कोई भी ले सकते हैं। तो एक मिक्सर का जार लेना है, ध्यान रखिएगा कि एकदम सूखा जार होना चाहिए, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और इसे हमें इस तरह से दरदरा सा पीसना है, एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। इस तरह थोड़ा मोटा मोटा सा हम दरदरा सा पीसेंगे। एक प्लेट में हमने निकाला है और जो नहीं पीसा है ना कोई कोई दाना, तो उसे मैं क्या करूँगी, निकाल लूँगी। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। रमज़ान आने वाला है, बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी आपको मिलेगी। तो देखिए इसे हमने निकाल लिया है और फिर से मिक्सर के जार में मैं डाल दूँगी और साथ में बाकी जो लहसुन है हमारे पास उसे भी हमने इसी तरह से पीस करके तैयार कर लिया है। इसे हमने इस तरह से फैला देना है एक प्लेट में और ये प्लेट को हमें धूप में रखना है। तो एकदम तेज़ धूप में रखिए, छत के ऊपर अगर आप रख देंगे तो बहुत ही आसानी से ये सूख जाते हैं। तो देख लीजिए इसे हमने सुखा लिया है और ये एकदम क्रिस्पी है। तो इसे मैंने दो दिन धूप लगाई हूँ, बीच बीच में उलट पुलट करते रहें। तो इसे आप छः महीना से साल भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। छिलका छीलने की ज़रूरत नहीं है। आ, हम एकदम मार्केट स्टाइल आपको बता रहे हैं। तो बस इसे आप, हमने पीस लिया है। तो एकदम बारीक powder इसका कर लेना है। आप चाहे तो छन्नी से छान भी सकते हैं या आपको छिलका ना पसंद हो तो निकाल भी सकते हैं, लेकिन ये छिलका के साथ ही बहुत ज़बरदस्त बनता है। तो देखिए ये एकदम ज़बरदस्त सा powder हमारा बन कर के तैयार हो चुका है और इसका इस्तेमाल हम रमज़ान में करने वाला है, करने वाले हैं। तो रमज़ान आने वाला है, इससे पहले आप ये powder बना करके तैयार कर लीजिए जैसे हमने तैयार करके रख लिया है। चलिए मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।